जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। यहाँ पर एग्जामिनर ने कहा the simple interest on a sum of money is four by ninth of the principal and the number of year is equal to the rate percent per annum the rate percent. Examiner ने क्या कहा मुझसे कि भाई उसके पास ना एक अमाउंट है, एक principal अमाउंट है। मैंने माना कि principal अमाउंट उसके पास में पी है और वो कहता है principal अमाउंट जो है वो क्या है, रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी कि आर बाई हंड्रेड, और टाइम पीरियड जो है वो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट के बराबर दे रखा है यानी कि आर, और कहता है कि जो principal अमाउंट है उसका यानी principal अमाउंट का फोर बाय अगर नाइन करूंगा तो मेरा क्या आएगा, वो इंटरेस्ट आएगा। ठीक है, तो इस पी से देखो ये कॉमन है, कट जाएगा। ठीक है, ये आर का स्क्वायर आ जाएगा, ये बराबर में कितना हुआ फोर बाय में नाइन हुआ, और इधर जाके ये हंड्रेड क्या हो जाएगा, क्रॉस में मल्टीप्लाई करके ऊपर मल्टीप्लाई। तो आर की जब मुझे वैल्यू निकालनी पड़ेगी, ये रूट में वैल्यू निकालूंगा फोर बाय में नाइन इंटू में मेरे पास क्या हो जाएगा आपका हंड्रेड। तो यहाँ पर जो आर परसेंट जो मेरे पास वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, ट्वेंटी बाय में थ्री परसेंट आएगा। और इसको अगर मैं सोल्व करूँगा तो मेरे पास में सिक्स और टू बाय में थ्री परसेंट करूँगा, यानी कि ऑप्शन जो बी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। दोस्तों एक स्टूडेंट का मैसेज आया था, उसने बोला सर शॉर्ट में मुझे समझ में नहीं आया, तो आप प्लीज़ इसे एक्सप्लेन कर दीजिए फॉर्मूले से। तो ये मैंने फॉर्मूले से एक्सप्लेन कर दिया है। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय।